Hello guys, welcome back to my new video. तो आज टाइम हो चुका है भाई 12:21 और अभी अभी मैंने कंप्लीट करी अपनी दूसरी बुकिंग टर्मिनल 3 पे एयरपोर्ट पे। और इस राइड में बिल आया था कस्टमर का 697 रुपये और हमें मिले इसमें 443 रुपये, ठीक है। और ये बुकिंग लगाया था मैं गुड़गांव सेक्टर 45 के करीब से, मतलब उसके आसपास से ही। पूरा एग्जैक्ट मैं आपको दिखाऊंगा अभी लोकेशन। और जो पहली बुकिंग थी ना भाई, पहली बुकिंग ये थी राजनगर एक्सटेंशन से सेक्टर 48 गुड़गांव। अब तुम अंदाज़ा लगा लो इसमें कितना ही टाइम लग जाएगा आदमी को जाने में। 6:30 बजे राइड आई थी सुबह, तो सुबह 6:30 बजे आदमी कितनी देर में पहुंच जाएगा? 55-57 किलोमीटर था जिस टाइम पे दिखा रहा था। और <clears throat> भाई यकीन मानना शटल राइड आई थी और 600 कुछ रुपए की थी जो दिखा रही थी उस टाइम पे। फिर मैंने कस्टमर को पिकअप करा 6:30 बजे, 6:28 पे, और फिर चल दिया मैं ड्रॉप की तरफ। जैसे एलिवेटेड चढ़ा वहाँ से एक और ऐड वो आया, उसमें ऐड मतलब कि एक और कस्टमर को पिकअप करना, वो था वैशाली से। वैशाली से कस्टमर पिकअप करा, बारिश पड़ गई भाई। और फिर दूसरा एक और आया ऐड, वो था कौशाम्बी से, वो भी कस्टमर को उठाया। और उठाने के बाद भाई मैं चला दिल्ली में टोल वोल कटवा के MCD का, और मैं पहुंचा सीधा सराय काले खां वाला टी पॉइंट है ना वो, वहाँ पे। और वहाँ से तो जाम लगना स्टार्ट हुआ भाई, इतना बुरा पानी भर रहा वहाँ पे और घंटों का जाम वहाँ पे। गूगल मैप दिखा रहा था उस टाइम पे कि आप 58 या 59 मिनट में ड्रॉप कर दोगे, जिस टाइम पे मैंने बुकिंग उठाई थी। मैं कहा चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इतनी देर में तो। मैं कहा भगे भगे जाओ और भगे भगे आ जाओ। तो अब रास्ते में भाई इतना जाम मिला, जितने भी अंडरपास थे उनमें सब में पानी भर रहा है, इतना पानी के गाड़ियाँ तैर रही थी, कोई घुसा भी रहा था ना गाड़ी उनको मेरी निकल जाएगी, तो वो बीच में तैर जाती थी गाड़ी। तो भाई वहाँ से बचते बचते पता ना किस किस रास्ते से निकल निकल के हम गुड़गांव पहुँचे 4 घंटे 15 मिनट में। और उस राइड में हमें मिले हैं 77 किलोमीटर गाड़ी चली है इधर उधर घूम घाम के, और उस राइड में मिले हमें कितने, 1059 रुपये, 4.25 घंटे के। तो किलोमीटर देखा जाए 77 किलोमीटर के 1059 रुपये तो ठीक है, लेकिन अगर टाइम देखा जाए भाई, टाइम कितना लगा है देखो, 4 घंटे 15 मिनट मामूली बात नहीं होती। जिस टाइम पे मैंने बुकिंग उठाई थी उस टाइम पे 3 सेल जल रहे थे मेरी CNG के, और रास्ते में ये इतनी गैस होगी जाम जाम में कि मुझे रास्ते में गैस डलवानी पड़ी फिर।
और गैस डलवा के वहाँ ड्रॉप करा। ड्रॉप करने के बाद गोम लगाया मैंने गाजियाबाद का, और लगाने के बाद एक बुकिंग मिली मुझे एयरपोर्ट टर्मिनल 3 की, और अभी उसे करा मैंने ड्रॉप। और अब जा रहा हूँ मैं पार्किंग की तरफ को, वहाँ देखते हैं भैया क्या हालत है क्या नहीं। हो सकता है कोई बढ़िया सी बुकिंग हत्ते लगी जा। फिलहाल तो अभी ऊबर ही ऑन है हमारी, और आने वाले टाइम में मतलब अगर यहाँ नहीं हो मिलेगी बढ़िया सी बुकिंग ऊबर में तो ओला ऑन कर लेंगे। ओला में मिल जाए कोई मेरठ वेरठ की बुकिंग आउट स्टेशन तो बढ़िया काम हो जाएगा भाई। और हमारा जो एक टायर है ना भाई लेफ्ट वाला, भैया इसने बड़े परेशान कर रखे हैं हमें। अभी मैंने कल ही इसकी स्टपनी जो रखी थी गाड़ी में वो चेंज करी थी, और वो वाला टायर मैंने स्टपनी में रख दिया था। अब सुबह लेके चला हूँ मैंने रास्ते में देखा तो भाई टायर बिल्कुल नीचे पड़ा है। टिंग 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 टिंग। भाई पार्किंग में आने का मेरा जो मकसद है ना बस वही है कि मुझे जो है ना नाश्ता करना, मुझे लग रही भूख, मैंने कुछ खाया पिया नहीं सुबह से, तो इसलिए मैं पार्किंग में आ भी गया हूँ। वरना मैं ola Uber की पार्किंग में आऊँ वो भी बुकिंग लेने के लिए, इंतज़ार करूँ यहाँ खड़ा होकर, आज थू कभी भी नहीं भाई। ये खड़े कर लेते हैं वो रहा अपना जलपान केंद्र। तो ये बुकिंग करी है भैया सुबह से दो, ये रही 1059 रुपये का, इसमें वो 6:28 पे करा था पिकअप। और राजनगर एक्सटेंशन से सेक्टर 48, 77 किलोमीटर, 4 घंटा 13 मिनट में ये बिल आया है। और जो दूसरी राइड थी भैया ये रही, इसमें सर्ज भी मिला हमें, 443 रुपये मिले हमें, 398 दिखा रहा था, बहुत अच्छे। और ये थी भैया 47 से गुड़गांव से और टर्मिनल 3, इसमें कस्टमर का बिल आया था 697 रुपये। ये भैया हमें मिले हैं 443 और 100 रुपये का MCD toll. तो कोई नहीं, अब देखते हैं यहाँ से करते हैं थोड़ा वेट, नहीं आती तो फिर खाली चलते हैं निकल के। तो भैया यहाँ तो बहुत बुरा फेयर दे रहा ओला, तो ऊबर अभी तक बजी नहीं है। ऊबर ओला दे रहा है इतना बुरा फेयर, बताऊँ कितना बुरा फेयर। इंदिरापुरम के दे रहा था 298 रुपये करीब, और यहाँ से है 35 किलोमीटर कम से कम जो दिखा रहा था।
तो यहाँ उम्मीद लगा सकते हैं सिर्फ हम कैसे उबर से। अगर कोई मिलेगी भाई बढ़िया सी ड्यूटी तो ओला में तो ले लेंगे, वरना उबर ही ऑन करते हैं। यहाँ पे उबर से गो हम हटाते हैं और ऑन ड्यूटी करते हैं। कस्टमर को हमने कर दिया है नेहरू पैलेस में ड्रॉप, और कस्टमर का बिल आया था 374 रुपये और हमें मिले 251 रुपये। और इसमें जो भैया टोल लगता है ना वो एरो सिटी का 30 रुपये का, वो मैंने कस्टमर से लिया था वहीं पे ही। मैं कहा सर 30 रुपये दो, वो बोल रहे कि भैया इसमें ऐड नहीं होने के क्या बिल में? मैं कहा सर बिल में ऐड नहीं होते, आपको यहीं देने पड़ेंगे। तो पहले लेना अच्छी बात है, पहले बता दो। अगर वो कस्टमर कहता है कि आप दे दो मैं बाद में दे दूँगा आपको फाइनल बिल पे, तो वो भी चलता है। लेकिन चेचे पे पे बाद में ना हो। अगर मैं लास्ट में आके मांगता कि 30 रुपये उसके दो, फिर वो ऑप्शन उठाता। तो जो है सामने बता दो छुट्टी। अब यहाँ से देखेंगे कहाँ की मिलेगी बुकिंग, करेंगे यहाँ थोड़ा सा वेट। तो कस्टमर को हमने कर दिया ड्रॉप नोएडा एक्सटेंशन की तरफ, और ये बुकिंग लेकर आया था मैं ओखला से, ओखला मंडी के पास से। और इसमें कस्टमर का बिल बना है भाई 810 रुपये और हमें मिले हैं 512 रुपये। 810 में से 512 और 120 रुपये का यूपी का स्टेट टैक्स। इसमें मैं कह रहा था कस्टमर से जब जिस टाइम पर आया था ना बुकिंग, तो मुझे दिखा रहा था 568 रुपये के करीब दिखा रहा था। तो अब देखते हैं यहाँ से कहाँ की मिलती है बुकिंग, करते हैं इधर उधर ही वेट। तो अगर ऐसी ऐसी बुकिंग मिलती रहे तो भाई थोड़ा मन खुश हो जाएगा, क्योंकि इसमें गाड़ी चली थी हमारी 28 दिखा रहा है ये, लेकिन हमारी गाड़ी चली थी 31 किलोमीटर, 31 किलोमीटर के 512 रुपये बहुत बढ़िया है। अगर ऐसे ऐसे बिल मिलते रहे तो भाई फिर इससे बढ़िया काम कुछ ही नहीं है मेरी नज़रों में। तो अगर ऐसा बिल मिला तो, अगर बिल वही मिले ना घटिया 8 रुपये 7 रुपये, तो इससे बुरा काम कोई नहीं है फिर। तो कोई नहीं भैया, जो भी है भैया, जो तो तुक्के की बात है। अभी एक मुझे एयरपोर्ट पे मिला था बंदा, वो कह रहा था मैं 50 किलोमीटर चल के आया हूँ दिल्ली से, दिल्ली का ही ड्रॉप था एयरपोर्ट का, तो 50 किलोमीटर मेरी गाड़ी चली है इसमें। और ट्रैफिक तो थोड़ा था ही सुबह जब बारिश पड़ी थी, थोड़ा क्या बहुत था। तो उसमें 50 किलोमीटर का बिल आया था भाई कस्टमर का 2082 रुपये 50 किलोमीटर का, और ड्राइवर को मिले उसमें 1500 रुपये। मगर बहुत बढ़िया भैया, बताओ 50 किलोमीटर के 1500 रुपये मिल गए। और हम यहाँ 77 किलोमीटर चले, वो भी 4 घंटे 15 मिनट में हमें 1000 रुपये मिले।
तो कोई नहीं भैया, नसीब नसीब का खेल है यहाँ तो। तो इधर से चलते हैं भाई गौर सिटी की तरफ को, क्योंकि इधर तो जो लोग बाग जो है ना इस टाइम आएंगे, यहाँ से जाने की बुकिंग जो है ना रात को ही मिलेगी। तो भैया चलते हैं इधर, क्योंकि काफ़ी देर होगी भैया, घंटा एक हो गया पूरा खड़े खड़े। अगर उधर मिलती है तो ठीक है, नहीं मिलती तो भैया सावेरी में गैस डलवा के हम अपने घर को चले जाएंगे, क्योंकि हमें आ रही है नींद। तो कस्टमर को हमने कर दिया है ड्रॉप, और ये <clears throat> booking थी छोटी सी, और इसमें कस्टमर का बिल आया था 170 और हमें मिले 114 रुपये। और उससे पहले मैं इस बुकिंग को लेने से पहले छोले कुलचे खा रहा था, तो वहाँ पे भी एक अपना भाई आ गया वैगनार ले गए कि सुहेब भाई यार तुम्हें मैंने देख लिया, तुम्हारी गाड़ी पहचान ली। मैं कहा गाड़ी कैसे पहचान ली यार, मैं तो नंबर प्लेट दिखाता भी नहीं वीडियो में। मैं कहा नहीं मैंने आपकी गाड़ी बस पहचान ली ऐसी। मैं कहा अच्छा भाई। तो उनसे बात हुई भैया से काफ़ी देर। फिर भटूरे वाला कहने लगा भैया तुम्हारे भटूरे बन के खा लो। मैं कहा ठीक है भैया खा लेते हैं। और आज एयरपोर्ट पे भी गया था, तो एयरपोर्ट पे भी बहुत प्यार मिला आप लोगों का। तो यार अंदर से जो है ना बहुत अच्छी फीलिंग आती है ऐसे। तो कोई नहीं भाई, ऐसा मत ना समझना कि भाई ये मिलने का नहीं या एटीट्यूड दिखाता है मैसेज वैसेज करने में। यार देखो मैसेज में तुम्हें बताऊँ रिप्लाई इसलिए नहीं करता मैसेज का ज़्यादातर, क्योंकि आजकल जो है ना मैं कुछ ज़्यादा परेशान चल रहा हूँ, समझ रहे हो ना, माइंड मेरा थोड़ा डिस्टर्ब रहता। और जब मेरा माइंड फ्री होता है ना तो मैं खुद ही खोल खोल के सबके मैसेजों का रिप्लाई करता हूँ। जो कुछ बात पूछ रहा है या कोई हाय हेलो भी कर रहा है तो उसका भी रिप्लाई मैं दे देता हूँ। तो भैया टाइम हो गया, अब 5 बज गए पूरे, और इस टाइम आ गया हूँ मैं कहाँ पे, क्रॉसिंग रिपब्लिक। अब मैं यहाँ से डलाऊँगा गैस और लगाऊंगा गो होम हापुड़ का, क्योंकि भाई मैं रात कल आया था मैं दोपहर के इस टाइम घर से, और रात को मैंने ड्यूटी ऑन करके रखी थी पूरी रात। तो 4-3 बजे भी एक ड्यूटी आई थी, वो आई थी 80 रुपये की, उसने नींद ख़राब कर दी। फिर एक भाई आया, उसने खटखटाया, डिजायर वाला था वो भी, कहने लगा भाई मतलब पक्की नींद में से बिल्कुल। तो यार रास्ते ही बंद पड़ा है, कैसे होगी अब यार, शिट।
ये गौर सिटी से सावेरी जाने वाला रास्ता ही बंद कर रखा है, पता नहीं तार वार टूट रही क्या हो रहा, या गांव वालों ने बंद कर दिया। अब जाना पड़ेगा पूरा घूम के, गैस डलवानी पड़ेगी कहाँ पे, लाल कुएं से आगे। तो भाई ने खटखटाया, नींद में से उठा, पूरी में पक्की नींद आ रही थी एकदम। और कहने लगा, मैं कहने लगा हाँ भाई बताओ, तो नींद हुई। मैं यार मेरी गाड़ी बंद होगी, बीच रास्ते में बंद कर रखी है उसने। मैं कहा यार बीच रास्ते में कैसे यहाँ खड़ी करके सो रहे थे क्या? अनु का नाम है, साइड में सो रहा था और जैसे ही यूटर्न लिया बुकिंग आई तो बंद होगी गाड़ी, सेल्फ नहीं ले रही थी। मैं कहा धक्का लगा दो, एक काम करो मैं तुम बैठ जाओ मैं धक्का लगा रहा हूँ। मैं कहा चल यार। अब मैं बैठा, उससे अकेले से धक्का नहीं लगा, स्टार्ट नहीं हुई। फिर एक उसने वैगनार वाले को उठाया सोते हुए को। मैं कहा भाई देखो टैक्सी वाले हैं, अगर हम ही आपस में मदद नहीं करेंगे एक दूसरे की तो फिर करेगा कौन। तो वो भी बंदा एकदम आ गया एक बार कहने पे ही। फिर मैं कहा एक काम करो, आगे को धक्का मत ना लगाओ, इसमें बैक धक्का लगाओ, बैक लगाते हल्का सा धक्का लगती स्टार्ट हो जाएगी। तो बैक गियर में स्टार्ट करके उसे दी, फिर आके थोड़ी देर लेटा। तो मतलब कहने का ये है, रात में बुकिंग नहीं मिली, 6:30 बजे आके 6 बजे आके एक बुकिंग मिली थी, वो गुड़गांव वाली सुबह वाली। और रात ऐसी होगी आधी अधूरी नींद, तो अब नींद भी आ रही है और थोड़ी यार तबीयत सी भी डाउन लग रही है, क्योंकि रात में एसी चला के सोया था और ऊपर से चल रही थी बारिश आ रही थी, तो ये लग रहा थोड़ा डाउट सा, माथा वाथा भी गर्म सही हो रहा और आंखों में भी थोड़ी सी चुभन सी हो रही है। मगर चलते हैं भैया घर को, और कुछ और काम भी है घर पे तो उसे भी निपटा लेंगे और फिर आते कल। पहले डलाते हैं आप गैस, फिर आपको बताते हैं हिसाब किताब आज का कि क्या अर्निंग रही क्या नहीं। तो भैया इस टाइम आ चुका हूँ मैं सीएनजी पंप के पास और बात कर लेते हैं आज की अर्निंग के बारे में। तो आज 5 बुकिंग करी हमने उबर में और अर्निंग हो रखी है हमारी 1868 रुपये। ठीक है, 1868 हो रखी है इसमें, 1868 प्लस। और बात करते हैं काय की, रैपिडो की। रैपिडो में पता नहीं भाई बुकिंग हुई ना, हमें तो याद भी नहीं रहता, आज ही नहीं है शायद रैपिडो में कोई बुकिंग। रैपिडो 0। ठीक है, और ओला में है आज 512 की ओला में प्लस 512। टोटल काम हुआ हमारा 2380 रुपये का। और इसमें हमारी गाड़ी चली है आज 170 किलोमीटर 6:30 बजे से, और अब हो रहे 5:30, तो 11 घंटे में हमारी गाड़ी चली है आज 170 किलोमीटर। और टाइम तुम्हें पता ही है भाई, ये 90-90 रुपये की ड्यूटी अब भी दे रहा, आज नहीं आ रहा यार ये उबर। फिर वही ड्यूटी आ रही है 90 रुपये की यार, अब क्या 92 कर दी, पहले 90 थे अब के 92 कर दी। तो भैया 2380 रुपये की। और हमारी गैस इसमें फूक गई है प्लस 650 प्लस की, ओ 600 प्लस की, तो लगभग 650 की मान लो या 600 की मान लो, 650 की, क्योंकि आज जो है ना गाड़ी जाम में बहुत खड़ी रही है, चली कम है, तो 650 की काट लो, 1730 सीएनजी का खर्चा काट के, सिर्फ सीएनजी का खर्चा काट के 1730 रुपये आज हमें बचे हैं। और कल देखते हैं भैया कल क्या अर्निंग होती है। कल है सैटरडे, परसों संडे, सैटरडे संडे चलाते हैं। सैटरडे संडे में बढ़िया अर्निंग हो जाती है अगर पहिया बढ़िया घूम जाता है तो। सैटरडे संडे में हम एक चीज़ का ख्याल रखेंगे, जो एक कंपनी में चलाएंगे या तो ओला या उबर, बस। दूसरी कंपनी अगर खोलेंगे तो खोलेंगे गोहम लगाने के लिए, वरना या तो ओला में चलाएंगे सिर्फ ओला ही ओला या फिर उबर उबर। अगर दूसरी कंपनी का यूज़ करेंगे तो करेंगे सिर्फ गोहम लगाने के लिए। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।